नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका अपने चैनल mr sb classes पर। जी हाँ दोस्तों, काफ़ी सारे जो कौशल रोजगार निगम के माध्यम से लगे हुए साथी हैं उनके पास साथियों ये मैसेज भेजा जा रहा है एक ईपीएफओ से रिलेटेड। जी हाँ दोस्तों, देख लीजिए, पहले मैसेज देख लेते हैं क्या है ये। Dear candidate, you are requested to complete e nomination process through EPFO member portal at the following link. यानी कि इस लिंक पर क्लिक करके आप लोगों को अपना जो है दोस्तों ई नॉमिनेशन प्रोसेस को पूरा करना है, ठीक है। और 31 जनवरी तक दोस्तों ये पूरा करने की बात इन्होंने यहाँ पर बोली है, यहाँ पर देख सकते हैं, ठीक है। 31 जनवरी 2023 इन्होंने यहाँ पर बताया है कि इसका अपना कंप्लीट कर लीजिए प्रोसेस, वरना आपके जो बेनिफिट वगैरह है वो शायद आप उसको उसके अच्छे से अवेल नहीं कर पाएंगे। तो दोस्तों काफ़ी सारे साथी पूछ रहे हैं सर क्या ये हमें करना है या डिपार्टमेंट को करना है। पहली बात तो ये, ये आपके लिए है, आपको ही करना है और कोई ज़्यादा बड़ी बात नहीं, कोई मुश्किल बात नहीं है। आप लोग लिंक पर जैसे ही ये लिंक जो इन्होंने दिया हुआ है इस पर क्लिक करेंगे तो आप लोग डायरेक्ट वेबसाइट पर पहुँच जाते हैं और बहुत ही आसान छोटा छोटा से प्रोसेस है, बिल्कुल सिंपल सा। आप लोगों का बस आधार कार्ड, ज़्यादा से ज़्यादा मोबाइल नंबर या पैन कार्ड, इस तरह की जो चीज़ें हैं ये पहले से अटैच होती हैं। तो अटैच होने के कारण वहाँ पर सारी डिटेल आप लोगों को ऑलरेडी आगे मिलती चलेंगी, आप लोगों को ज़्यादा कोई परेशानी आएगी नहीं। जैसे ही हम डायरेक्ट लिंक पर क्लिक करेंगे तो देख लीजिए आप लोग वेबसाइट पर पहुँच जाते हैं। देखिए इस तरह से आप लोग जो है वेबसाइट पर आ जाएंगे लिंक पर क्लिक करते ही। अगर आप लोगों के पास आपका नंबर है, पासवर्ड है, तो आप लोग यहाँ पर डायरेक्ट अपना लॉगिन कर सकते हैं, कैप्चा वगैरह डालकर साइन इन कर सकते हैं। अगर आप लोगों के पास यूएन अगर नंबर है और एक्टिवेट नहीं है तो आप लोग अपने यूएन नंबर को एक्टिवेट भी कर सकते हैं। यहाँ पर नीचे की तरफ आएंगे, यहाँ पर इन्होंने आप बताया हुआ है एक्टिवेट यूएन नंबर, ठीक है। जैसे ही आप लोग इस पर क्लिक करेंगे, यहाँ पर देख लीजिए, ठीक है, तो ये यहाँ पर खुल जाएगा। अपना नंबर वगैरह यहाँ पर अगर एक्टिवेट नहीं है तो वो डीएक्टिवेट भी डालकर अपना आधार कार्ड वगैरह, नाम, डेट ऑफ बर्थ, सब सारी चीज़ें डालकर उसको एक्टिवेट कर सकते हैं, कैप्चा वगैरह डालकर। अगर आपके पास यूएन नंबर भी नहीं है तो मैं एक मेंबर आईडी होती है दोस्तों, मेंबर आईडी से भी आप लोग अपना लॉगिन कर पाएंगे। यहाँ पर जैसे क्लिक करेंगे तो ये ऑप्शन एक्टिवेट हो जाएगा मेंबर आईडी का, ठीक है। तो मेंबर आईडी से भी आप लोग इसको लॉगिन कर सकते हैं। दूसरी बात अगर दोस्तों यहाँ पर देख लीजिए, थोड़ा सा बैक चलते हैं नीचे की तरफ, यहाँ पर नो your UAN UAN number, ठीक है। तो यूएन नंबर भी अगर जानना है तो यहाँ पर इस पर आप लोग क्लिक कर सकते हैं। यहाँ पर देखिए अपना मोबाइल नंबर डालिए, क्योंकि आपकी डिटेल तो पहले से ही होती है वेबसाइट पर सारी चीज़ें, तो आप लोगों के पास जो से जैसे आप लोग आगे प्रोसेस करोगे, ठीक है, ओटीपी डालकर, तो आप लोगों का यूएन नंबर भी आप लोगों को दिख जाएगा। तो कोई बड़ी ऐसी मुश्किल बात नहीं है इसमें। काफ़ी सारे साथी तो बस ये सवाल पूछ रहे हैं मेनली कि इसमें हमें करना है या फिर ये डिपार्टमेंट को करना है, तो ये आपका काम है, आप इसमें आराम से कर सकते हैं, डिपार्टमेंट से हेल्प ले सकते हैं, किसी जानकार से हेल्प ले सकते हैं, या फिर अगर दोस्तों फिर भी आप लोगों को कोई परेशानी आती है तो यूट्यूब पर ईपीएफओ की स्पेशल दोस्तों बहुत सारी वीडियो पड़ी है, एक एक स्टेप टू स्टेप की, और पहले हमने इस पर काफ़ी सारी वीडियो बना भी रखी है चैनल पर, शायद आपको वो मिल जाएंगे, लेकिन वो काफ़ी पुरानी है, शायद पिछले साल की वो वीडियो है, ठीक है। तो वो भी आप लोग जाकर देख लेना, कोई परेशानी आप लोगों को नहीं आएगी। बाकी ये आपका काम है, अपना काम है, आप आराम से इसको कर लीजिए, समय भी आप लोगों के पास काफ़ी है। ठीक है दोस्तों, तो सिंपल सी बात दोस्तों यही थी कि आपका काम है, आपको करना है, आपको अपना ईपीएफओ का जो प्रोसेस है वो कंप्लीट करना है। ठीक सोचियो, ठीक है।